हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका सक्सेस विद SUNIL SIR की क्लास में और मुझे पूरी उम्मीद है कि आपकी पढ़ाई बहुत ही अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज मैं आपके सामने gk gs से संबंधित बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक लेके आया हूं और वह टॉपिक है आपका Commonwealth गेम, जो अभी 21 में राष्ट्रमंडल खेल हुए थे। इनसे संबंधित क्वेश्चंस आना बड़ी बात नहीं रहेगी, यानी कि 100% इससे एक न एक क्वेश्चन जरूर आएगा। तो दोस्तों इससे संबंधित, कॉमनवेल्थ से संबंधित मैं आपके सामने आज 25 क्वेश्चंस लेके आया हूं। यदि आपको आते हैं तो आप अपने आप को चेक कर लीजिए कि आपको ये क्वेश्चन याद है कि नहीं, और यदि नहीं आते हैं तो इन क्वेश्चंस को आप एक बार जरूर देखिएगा, क्योंकि हो सकता है कि इससे रिलेटेड कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में जरूर आ जाए। तो चलिए दोस्तों, बिना समय गवाए हम लोग अपने क्वेश्चंस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, 21वें राष्ट्रमंडल खेल यानी कि जो कॉमनवेल्थ गेम थे, इनका आयोजन स्थल क्या था? तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में ये गेम्स आयोजित किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, Commonwealth गेम 2018 में कितने देशों ने भाग लिया? तो इसका आंसर है 71, यानी 71 देशों ने इसमें भाग लिया। क्वेश्चन नंबर 3 देखते हैं, राष्ट्रमंडल खेलों के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक खिलाड़ी का नाम बताइए। तो दोस्तों यहाँ थोड़ा आप ध्यान रखेंगे कि हमने कहा है उद्घाटन समारोह, ठीक है, तो इसका आंसर है आपका पीवी सिंधु। पीवी सिंधु ने उद्घाटन समारोह में ध्वजवाहक की भूमिका निभाई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑस्ट्रेलिया ने कॉमनवेल्थ गेम की मेजबानी कितनी बार की, यानी कि ऑस्ट्रेलिया में कॉमनवेल्थ गेम कितनी बार हुए हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है 5 बार, ठीक है, जो लास्ट बार यानी कि जो अभी हुआ है 21वां जो हुआ है ये भी यहीं पे हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 21वें राष्ट्रमंडल खेल में भारतीय दल के मुखिया थे। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका विक्रम सिंह सिसोदिया। यहाँ आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे कि ऑप्शन में हो सकता है विक्रम सिंह लिखा हो या विक्रम सिसोदिया लिखा हो, तो थोड़ा सा यहाँ पे आप इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 21वें राष्ट्रमंडल खेलों में सबसे ज़्यादा पदक जीतने वाला भारतीय खिलाड़ी का नाम। तो दोस्तों इस, इसमें आंसर है आपका मनिका बत्रा। दोस्तों ये दिल्ली की रहने वाली हैं और एक टेबल टेनिस प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 7, राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीतने वाले सबसे युवा भारतीय, जो अभी यानी 21वें राष्ट्रमंडल हुए हैं, इसमें सबसे युवा खिलाड़ी, तो इनका नाम है अनीश भानवाला, यानी कि ए नंबर। दोस्तों मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि इनकी आयु 15 वर्ष है और इन्होंने 25 मीटर रैपिड फायर जो पिस्टल का होता है उसमें इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 21 नंबर, ए, 8 नंबर, 21वें राष्ट्रमंडल खेल में देश के लिए पहला पदक किसने जीता? तो दोस्तों इसका आंसर है पी गुरुराज। इन्होंने पहला पदक जीता था और इन्होंने वेट लिफ्टिंग में रजत, रजत जो पदक होता है वो पा-, प्राप्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल ऑस्ट्रेलिया में कहाँ संपन्न हुए? तो गोल्ड कोस्ट में। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल जो हुए हैं अपने यहाँ ऑस्ट्रेलिया में, उसमें भाग लेने वाले भारतीय दल के कुल कितने सदस्य थे? तो दोस्तों इसका आंसर है दो सौ उन्नीस। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल जो खेल हुए हैं उसमें भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 66। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लेने वाला सबसे युवा खिलाड़ी का नाम बताइए। आप देखिए ओवरऑल की बात कर रहा हूँ, ठीक है, यहाँ कहीं पे मैंने भारतीय नहीं लगाया, ठीक। तो ओवरऑल जो आर्टिस्ट था उसका नाम था अन्ना हर्सी, ठीक है। और ये जिस टाइम इन्होंने इसमें भाग लिया था, यानी कि जब उद्घाटन समारोह था, तब इनकी उम्र थी ग्यारह वर्ष कुछ दिन हुए थे, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों की मेजबानी की थी, तो इसका आंसर है आपका सन 2010। सन 2010 में दिल्ली में एक गेम आयोजित किए गए थे और भारत ने 101 पदक इसमें जीते थे कुल मिलाकर। तो अंक तालिका में भारत का दूसरा स्थान था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 14, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेलों में ऑस्ट्रेलिया प्रथम रहा, ठीक है, ये तो कोई बात नहीं है। अब बताइए उसने टोटल कितने पदक प्राप्त किए? तो इसमें आपका आंसर है एक सौ अट्ठानवे, वन नाइन्टी वन पदक उसको टोटल मिले थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो आगामी यानी कि नेक्स्ट जो बाईसवां राष्ट्रमंडल खेल होगा उसका आयोजन कहाँ होगा? तो आंसर है आपका ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 16, राष्ट्रमंडल खेलों के इतिहास में भारत के पहले पदक विजेता थे। देखिए राष्ट्रमंडल के इतिहास में यानी कि सबसे पहले ये पदक किसने जीता था? तो इसका आंसर है आपका राशिद अनवर, ठीक। राशिद अनवर ने सबसे पहले पदक जीता था और वो भी कुश्ती में जीता था 1934 में, जब ये लंदन में राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजित, आयोजन किया गया था, ठीक, nineteen thirty four, nineteen thirty four. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 आपका, 2018 के कॉमनवेल्थ गेम का लक्ष्य क्या था? ठीक है, यानी कि उनका मोटो क्या था? तो इनका मोटो था शेयर दी ड्रीम, यानी कि ए नंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 18, इक्कीसवें राष्ट्रमंडल खेल महासंघ का अध्यक्ष कौन था? तो इसका आंसर है आपका लुई मार्टिन, ठीक। तो लुई मार्टिन जो थी वो अध्यक्ष थे और पीटर बिट्टी जो थे वो ऑर्गेनाइजिंग जो कमेटी थी, ऑर्गेनाइजिंग कमेटी, उसके चेयरमैन थे, ठीक। तो इसका आंसर है आपका महासंघ के अध्यक्ष कौन थे? तो इसमें आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, ठीक है, लुई मार्टिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 19, 21वें राष्ट्रमंडल खेल में सबसे ज़्यादा पदक किस खेल में मिले? हाँ, ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। यहाँ पे मैं भारत की बात कर रहा हूँ कि भारत को सबसे ज़्यादा जो पदक थे वो किस में मिले। तो दोस्तों इसका आंसर है आपका निशानेबाजी। निशानेबाजी में भारत को सबसे ज़्यादा मतलब पद, पदक मिले हैं। कुल मिलाकर भारत को 16 पदक मिले, जिसमें से 7 स्वर्ण हैं, 4 रजत और पाँच, 5 कांस्य। ठीक, तो टोटल मिला के आपको 16 पदक जो है वो निशानेबाजी में मिले। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, 21वें राष्ट्रमंडल खेल खेलों का शुभांकर कौन था? ठीक है, तो शुभांकर था बोरबी। ठीक, शुभांकर मतलब जो कार्टून आप देखते होंगे, ठीक, उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, twenty number, twenty one number, Commonwealth game 2018 में देश के लिए पहला गोल्ड पदक किसने जीता था? यानी कि अपने भारत की बात कर रहे हैं, किसने जीता था? तो इसका आंसर है आपका मीराबाई चानू। ठीक है, इन्होंने लिया था, चानू ने। तो इन्होंने क्या किया था, वेट लिफ्टिंग में इनको पहला स्वर्ण पदक मिला था। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 22 नंबर, राष्ट्रमंडल खेलों में 2 पदक जीतने वाला पहला भारतीय शटलर कौन है जिसने दो राष्ट्रमंडल मतलब दो अभी तक का जीते हैं? ठीक, तो इसका आंसर है आपका बैडमिंटन स्टार जो है अपनी साइना नेहवाल। ठीक, इन्होंने 2 बार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 23, राष्ट्रमंडल खेलों में भारत को मुक्केबाजी में कुल कितने स्वर्ण मिले हैं? तो दोस्तों इसका आंसर है आपका 3। मुक्केबाजी में कुल मिला के 3 स्वर्ण मिले हैं। और देखिएगा अब आप इसको भूल नहीं पाएंगे, मुक्केबाजी में कुल मिला के 9 पदक मिले, 3 स्वर्ण, 3 रजत और 3 कांस्य। ठीक, 3 3 3, अब आप मत भूलिएगा। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 21वें राष्ट्रमंडल खेलों की पदक तालिका में दूसरे स्थान पर कौन सा देश रहा? ठीक, तो इसका आंसर है आपका इंग्लैंड। इंग्लैंड आपका दूसरे नंबर पर रहा और इन्होंने जो पदक जीते हैं वो हैं 136, 136। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 15, 21वें राष्ट्रमंडल खेलों के समापन समारोह में भारत के ध्वजवाहक खिलाड़ी का नाम। देखिए अब यहाँ थोड़ा सा ध्यान रखेंगे समापन समारोह में, ठीक है, तो इसका आंसर है आपका मैरी कॉम।
ठीक, और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये 5 बार की विश्व चैंपियनशिप मतलब विश्व चैंपियन रही हैं और साथ में ओलंपिक में कांस्य पदक विजेता भी थी ये मैरी कॉम। ठीक, तो अंतिम जो था यानी कि समापन समारोह था, तो ये ध्वजवाहक की भूमिका इन्होंने ही निभाई थी। अच्छा दोस्तों, तो उम्मीद है कि आपको ये मेरा वीडियो बहुत अच्छा लगेगा। अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको ज़रूर शेयर करें, लाइक करें और कमेंट ज़रूर करें। आप मुझे ज़रूर बताएं कि आपकी कितनी क्वेश्चन इसमें सही हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसलिए मैं आपसे यही कहूँगा कि आप इन क्वेश्चंस को बहुत अच्छी तरीके से देख लें और समझ लें कि क्वेश्चन किस तरीके से और भी बन सकते हैं। तो दोस्तों बेस्ट ऑफ लक, आप अपनी पढ़ाई को पूरे मन से करिए।